नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। 21 दिसंबर को RJD ने ऐलान किया है bihar बंद का, जब तमाम विपक्षी पार्टियां जो हैं वो RJD के साथ कदम ताल करेंगी CAB और bihar सरकार के खिलाफ और bihar बंद होगा। ये bihar बंद जो है एक तरीके से चुनाव के पहले RJD के कार्यकर्ताओं में एक नया जोश भरने के लिए भी है और इसकी तैयारियां जो हैं अब आज से ही शुरू हो गई हैं। आज की बात करें तो आज पार्टी दफ्तर के ठीक बाहर RJD का, का जो युवा प्रकोष्ठ है उसके तमाम लोगों ने हवन किया है। हवन है जिसमें जिस तरीके से JDU ने CAB बिल का समर्थन किया है उसके खिलाफ ये तमाम लोग एकजुट हुए हैं, जिसको लेकर के bihar बंद होने वाला है। तो तमाम जो RJD के युवा कार्यकर्ता हैं वो तमाम लोग पार्टी के बाहर बैठे, वहां पर बाज़ाब्ता हवन कुंड बना और उस हवन कुंड में तमाम लोगों ने JDU जो पार्टी का जो अपना संविधान है उसकी प्रतियां जलाई हैं और स्वाहा किया। तस्वीरें आपके सामने हैं RJD कार्यालय के ठीक बाहर की, जहां पर तमाम जो कार्यकर्ता हैं RJD के वो जमा हैं और इन तमाम लोगों की तरफ से सीए बिल पर JDU के स्टैंड को लेकर के विरोध किया जा रहा है, जिस पर Tejashwi yadav ने ऐलान किया है bihar बंद करने का। आपको बताएं कि bihar की बात करें तो bihar में 21 दिसंबर को RJD की तरफ से bihar बंद है, जिसकी तैयारियां शुरू हो गई हैं और आज छात्र RJD और युवा प्रकोष्ठ RJD की तरफ से जो JDU का संविधान है उसकी प्रतियों को जलाया गया है, विरोध दर्ज किया गया है। इसके पहले तमाम कार्यकर्ता जो थे उन्होंने पोस्टर मार्च निकाला और पोस्टर मार्च के सहारे CAB पर जिस तरीके से पहले JDU का जो स्टैंड था और उसके बाद जिस तरीके से लोकसभा और फिर राज्यसभा में JDU ने अपना स्टैंड बदला और जिस तरीके से सपोर्ट किया इस बिल को, इसके खिलाफ तमाम जो लोग हैं वो आंदोलन कर रहे हैं। आपको बताएं कि इससे ठीक पहले जब राज्यसभा में ये बिल पारित हुआ था उसके बाद Tejashwi yadav की अगुवाई में पहले RJD और उसके बाद तमाम जो महागठबंधन के लोग हैं वो Patna गांधी मैदान में जुटे थे, धरना दिया था और उसके बाद गांधी प्रतिमा के सामने तमाम लोगों ने सौगंध खाई थी कि कुछ भी हो जाए वो इस बिल का समर्थन नहीं करेंगे और इसे लागू नहीं होने देंगे। News4Nation पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।